क्या आपको कभी ऐसा लगता है कि कोई व्यक्ति आपको पसंद करता है लेकिन फिर भी वह अपनी फीलिंग्स को आपके सामने छिपाने की पूरी कोशिश कर रहा है या कर रही है? हालांकि इसकी कई वजह हो सकती है, जिसमें से एक बड़ा सीक्रेट ये हो सकता है कि आपको चाहने वाला व्यक्ति एक introvert हो। जब हमें कोई सच में प्यार करेगा तो उसके दिल की बात जुबां पर तो पक्का कभी ना कभी आ ही जाएगी। हालांकि दोस्तों, आपकी बात सच है, बट अगर आप भी मेरी तरह introvert हैं तो आपको ये बात अच्छे से समझ में आ जाएगी कि कैसे हम लोगों को लुक्का छुपी कुछ ज़्यादा ही पसंद होती है बजाय सीधे सीधे अपनी फीलिंग्स को शेयर करने के। इसीलिए आज मैं आपको वो सीक्रेट्स बताने जा रही हूँ जो साबित करेंगे कि कोई introvert आपको सीक्रेटली चाहता है और आपको इस बात की भनक तक भी नहीं है। So be ready to feel the fact. Number 1, sharing personal thing. Introvert लोग ज़्यादा टॉक टू यानी बातूनी नहीं होते, इसीलिए उनके दिल में फीलिंग्स का तूफान चल रहा होता है और जुबान अक्सर शांत रहती है। हम इंट्रोवर्ट्स अपनी पर्सनल बातें जैसे कि हमारी हॉबीज़, पैशन और पसंद नापसंद को सिर्फ उन्हीं लोगों से शेयर करते हैं जिन्हें हम वाकई में पसंद करने लग जाते हैं और जिस पर वाकई में हमें भरोसा हो। इसीलिए अगर कोई introvert आपसे अपने उन पर्सनल बातों को शेयर करने लग जाता है जिन्हें वह दूसरों से छुपा कर रखता है, तो समझ जाइए आप उसके लिए दोस्त से भी कहीं बढ़कर हैं। Number 2, moving closer to you. Introverts के लिए ना अपना पर्सनल स्पेस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। जिन्हें ये पसंद नहीं करते उनसे बात करते वक्त ये थोड़ी सा डिस्टेंस मेंटेन रखते हैं, लेकिन पिक्चर में ट्विस्ट तो तब आता है जब इन्हें कोई पसंद आने लगता है और ये खुद से उस व्यक्ति के करीब जाने की कोशिश करते हैं और बात करने के बहाने से सामने वाले को टच करना कोई इत्तफाक नहीं बल्कि एक introvert के दिल में छुपे प्यार की फीलिंग होती है। और वैसे भी दोस्तों, फिजिकल टच अपनी फीलिंग्स को शेयर करने का बहुत ही पावरफुल मीडियम होता है। इससे introvert ये शो करने की कोशिश करते हैं कि उन्हें आप में फिजिकल कनेक्शन बनाने में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है और आप उनके पर्सनल स्पेस में एंट्री कर सकते हैं। Number 3, thinking of you. Introvert लोगों को अपनी फीलिंग शेयर करना बिल्कुल भी पसंद नहीं होता। हम जिसे प्यार करते हैं उसके बारे में कुछ ज़्यादा ही सोचने लग जाते हैं। Number 4, sharing their creativity. दोस्तों, हम इंट्रोवर्ट्स ना क्रिएटिविटी लेकर ही जन्म लेते हैं और जिस फील्ड में भी होते हैं या कह लें जिसमें हमारा इंटरेस्ट होता है उसमें कितने तरीके से हमारी क्रिएटिविटी काम करती है ये बात बता पाना काफ़ी मुश्किल है। और वैसे भी इंट्रोवर्ट्स के लिए उनकी क्रिएटिविटी आइडिया किसी सीक्रेट से कम नहीं होते। हम अपनी हॉबीज़ और पैशन को, अपने न्यू थॉट्स और फीलिंग्स को जितना यूज़ कर सकते हैं वो करते हैं और फिर इन्हें उन्हीं लोगों से शेयर करते हैं जिन्हें हम सच्चे दिल से अपना मानते हैं।
Number 5, first move. दोस्तों, ऐसे बहुत से कम टाइम होंगे जब कोई introvert आपसे बात करने के लिए फर्स्ट मूव ले। ये काम अक्सर एक्सट्रोवर्ट करते हैं। जब कोई एक वर्ड हाय हेलो कहकर फर्स्ट मूव करता है तो तब जाकर introvert को थोड़ी सी इच्छा होती है उस पर्सन से बात करने की। लेकिन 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 ये सिनेरियो ऐसा भी है कि जब introvert अपने सारे शर्म और झिझक को भूलकर फर्स्ट मूव कर देते हैं और वह केस है प्यार का। जी हाँ, अगर कोई introvert आपसे खुद आकर बात करने लगे, आपके बिना कुछ कहे ही आपसे कन्वर्सेशन स्टार्ट कर दे, तो समझ जाइए आप उसके लिए एक दोस्त से बढ़कर हैं। Number 6, real talk. Introvert लोगों को टॉक जैसी चीज़ें बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, बल्कि इनकी जगह वह डीप और मीनिंगफुल बातें करना पसंद करते हैं। वह जब किसी अनजान व्यक्ति के साथ होते हैं तो फालतू में स्मार्ट टॉक जैसे कि अगर आज मौसम बहुत ख़राब है, ऐसी बातें करने की जगह वह बिल्कुल शांत रहना प्रेफर करेंगे। लेकिन अगर वहीं हमें आप में इंटरेस्ट आ गया हो तो हाय हेलो से स्टार्ट हुई बात को हम कितना भी डीप ले जाएं यह हमें भी नहीं पता होता। Number 7, feeling for you. मुझे लगता है कि अपनी फीलिंग को शेयर करना वह भी दूसरों के साथ एक introvert के लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग टास्क होता है। एक introvert प्यार में पड़ते ही टेक्स्ट मैसेज के साथ साथ फ़ोन का भी यूज़ करने लग जाता है। वह सामने वाले को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली बताना चाहता है या चाहती है कि आपके लिए उसके दिल में कितनी गहरी फीलिंग को छुपा के रखा है। introvert का बॉडी लैंग्वेज, उससे बात करने का तरीका, उसका एटीट्यूड प्यार में पड़ने के बाद थोड़ा सा चेंज हो जाता है। वह अपनी फीलिंग शेयर करने की पूरी कोशिश करेंगे, बस ज़रूरत है तो उसे प्यार से समझने की। दोस्तों, introvert की सबसे अच्छी बात यह होती है कि वह आपसे बाहर से जितना प्यार दिखाते हैं, अंदर से वह उससे 10 गुना ज़्यादा आपसे प्यार करते हैं, जबकि बाकी लोगों के साथ थोड़ा डिफरेंट होता है। कुछ लोग तो बाहर से ऐसा दिखाते हैं कि वह आपको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, लेकिन अंदर से उनके दिल में कोई रिस्पेक्ट और फीलिंग नहीं होती। इसीलिए इस बात पर इंट्रोवर्ट्स को एक सल्यूट तो बनता है। और अगर वीडियो पसंद आए तो अपने introvert फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं आपसे जल्दी ही ऐसी नेक्स्ट वीडियो में।